हेलो जय हिंद छात्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर जितने भी छात्र हैं आईटीआई फोर्थ राउंड मेरिट का इंतज़ार कर रहे हैं, तो फाइनली आप लोगों का मेरिट कब तक आएगा और आपका रैंक कार्ड कैसे आपको मिलेगा, कैसे आप लोग डाउनलोड करेंगे, कहाँ से मिलेगा, कब तक आप लोग प्राप्त कर पाएंगे रैंक कार्ड, उसके बाद आपको क्या करना है रैंक कार्ड आने के बाद, यह भी जानकारी आपको मैं बताऊंगा। और रैंक कार्ड रहने के बाद आपको क्या फ़ायदा होगा यह भी आप लोगों को बताया जाएगा। और आपका फोर्थ राउंड का मेरिट लिस्ट कब तक आएगा, ऑफलाइन आएगा या ऑनलाइन आएगा, यह भी जानकारी आपको बताने वाला हूं। तो बिल्कुल प्रूफ के साथ आप लोग चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिएगा, Bell🔔 icon को ऑल पर सेट कीजिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आईटीआई इंस्ट्रक्टर हूं और गवर्नमेंट आईटीआई से जुड़ा हुआ हूं। जो भी अपडेट्स हमारे आईटीआई संस्थान पे आती है आपको सबसे पहले बताई जाती है। तो आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप लोग नोटिस तो मालूम करते हैं, वीडियो देखते हैं, लेकिन आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो यह बहुत ही गलत बात है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप लोग नोटिस मालूम कर रहे हैं, क्योंकि यह चैनल आप लोगों के खातिर ही बना हुआ है। आपको जितना स्टूडेंट इस पर जुड़ेंगे आप सभी को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलने वाला है, आपको डेली अपडेट्स मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि फ्रेंड्स जितने भी छात्र यहाँ पर रैंक कार्ड का इंतज़ार कर रहे हैं, पूछ रहे रैंक कार्ड सबका आएगा या जिनका नाम आएगा फोर्थ राउंड में उनका आएगा, या फिर आप लोगों का रैंक कार्ड के बाद क्या होता है यह बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का चौथे चरण के लिए रैंक कार्ड यहाँ पर फाइनली आप लोग देख सकते हैं दिया गया है। आप लोगों का एस सी वी टी की वेबसाइट लगातार आप लोग चेक करते रहिए, वहाँ पर भी आप लोगों को ऐसा ही सिचुएशन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर रिक्त सीटों का विवरण निजी आईटीआई, रिक्त सीटों का विवरण राजकीय आईटीआई। तो यहाँ पर जैसे ही आप लोग चौथे चरण के रैंक कार्ड के लिए डाउनलोड करने पर क्लिक करते हैं इस पर लिंक पर, तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर दिया है पूर्व पंजीकृत अभ्यर्थी की रैंक और नवीन आवेदनकर्ता की रैंक। तो फाइनली आप लोग मैं बताया था कि आप लोगों का करेक्शन हो रहा है फॉर्म और नए फॉर्म भी अप्लाई किया जा रहा है। तो जो भी छात्र करेक्शन किए थे या आप लोगों का पूर्व पंजीकृत अभ्यर्थी यहाँ पर और नवीन जो यहाँ पर अप्लाई किए थे फॉर्म, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो जिनका पहले से पंजीकृत है आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आपके फॉर्म पे ही रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा, वो यहाँ पर आपको सबमिट करना है। इसका आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, डे मंथ ईयर आपको सबमिट करना है। और जैसे ही सबमिट करते हैं तो फाइनली इस बार सभी छात्रों का रैंक कार्ड जारी होगा, ठीक है।
और जिन छात्रों का रैंक कार्ड आएगा तो ऐसा मत सोचिए कि आप लोगों का नाम भी आया रहेगा, ठीक है। तो आप लोग अपने आईटीआई संस्थान से कांटेक्ट करिए या फिर वहाँ पे जाइए। आप लोगों का फोर्थ राउंड का जो मेरिट लिस्ट है इस बार ऑफलाइन माध्यम से आपके आईटीआई संस्थान पे चस्पा किया रहेगा, वहाँ पर जाकर जाकर अपना नाम चेक कर सकते हैं। अगर आप लोगों का नाम रहेगा वहाँ पे तब आप लोग सोचिए कि आपका फोर्थ राउंड में नाम आया है, अन्यथा आप लोगों का नाम नहीं आया रहेगा तो आप लोग यह रैंक कार्ड और अपना जो फॉर्म भरे हैं उसका प्रिंट आउट करिए। अदर डॉक्यूमेंट्स जो आपका लगता है एडमिशन के दौरान वो एडमिशन को लीजिए, प्रिंट आउट कराइए। इसके बाद आईटीआई संस्थान पहुंचिए, वहाँ पर प्रोविजनल एडमिशन करवा लीजिए जल्द से जल्द, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आप लोगों का दिया है चतुर्थ चरण का यहाँ पर दिया है और पंजीकरण क्रमांक यहाँ पर रहेगा, अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, वरीयता, ग्रुप ए या ग्रुप बी के लिए आप लोग अप्लाई किए वो आपका यहाँ पर दिया रहेगा। इसके बाद आपका आरक्षित सीट है और जन्मतिथि है, गृह जनपद है, रैंक ग्रुप ए बी है, रैंक यहाँ पर आप लोग देखिए दिया गया है। इसके बाद आपका ओल्ड एप्लीकेंट है या नया एप्लीकेंट यहाँ पर दिया रहेगा। इसके बाद राज्य व्यवसायिक प्रशिक्षण परिषद जी I T I परिसर अलीगंज लखनऊ। और यहाँ पर देखिए आप लोग का नोट में दिया रहेगा, अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन के समय जनपद में दिए गए संस्थानों एवं व्यवसायों के विकल्पों के सापेक्ष रिक्त सीटों की निश्चित प्रक्रिया अनुसार आवंटन हेतु जनपद के नोडल प्रधानाचार्य राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान निर्धारित अंतिम तिथि तक आप लोग एडमिशन करवा सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली आप लोग के रैंक कार्ड पर आप लोग का दिया जाएगा कि कब से कब तक आप लोग अपना एडमिशन करवा पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग घबराइए मत, आप लोगों का इस बार जो फोर्थ राउंड का मेरिट लिस्ट है ऑफलाइन माध्यम से आएगा और लगभग दो से तीन दिन के बाद आप लोगों का आ जाएगा। और जैसे ही आप लोगों का आता है मैं आपको अपडेट कर दूंगा कि आप लोगों का आ चुका है, आप लोग चेक कर लीजिए, ठीक है। और अपने आईटीआई संस्थान से भी कॉन्टेक्ट करिए, क्योंकि मेरे आईटीआई संस्थान पर जब भी आएगा तब मैं आप लोगों को कॉन्टेक्ट कर दूंगा। और आप लोग भी अपने आईटीआई संस्थान से कॉन्टेक्ट करें डिस्ट्रिक्ट वाइज आईटीआई में, ताकि आप लोगों को मालूम हो जाए कि आपका नाम आया है कि नहीं है। क्योंकि यहाँ पर प्रोविजनल एडमिशन के लिए बहुत ही कम सीटें बची रहती है, जिसके लिए बहुत ही जल्दी सीट फुल हो जाती है। तो इसके लिए जैसे ही आप जिस दिन आप लोगों का मेरिट लिस्ट आएगा फोर्थ राउंड का, उसी दिन आप लोग प्रोविजनल एडमिशन ले लीजिएगा, ठीक है, ताकि आप लोग कोई भी दिक्कत ना हो। तो फाइनली धन्यवाद।